प्रदानमंत्री केपी शर्मा ओली ले पत्त था गोपनियता को सफत गरहन गरेका चन। तेस्तरो पटक प्रदानमंत्री बनेका ओली लाई सुक्रबार सितल निवासमा राष्टपती विद्यादेवी भंडारी ले पत्त था गोपनियता को सफत गरा आयके हुन। मो केपी शर्मा वोली मुलुक्र जन्ता प्रती पूर्ण बफादार रही सब्ते निष्टा पुर्वक करति ग्यां करचू इस वर देश्र जन्ता को नाम मा शपत लिन चुकी नेपाल को राज के सत्तार शार्वं सत्ता नेपाली जन्ता वा निहित रहे को नेपाल को संभिधान प्रती पूर्ण बफादार रहा रही परदान मंत्री पाद को कामकाज परचलीत कानून को अधिन मा रही मुलुक्र जन्ता को सोजो चिताई कशाई को डर न मानी पक्षपात न गरी पूर्वाग्रह वाखराब भावना न ली इमांदारिता का साथ गरने चुल राष्टपती बाट सफट लिये का उलीले सुक्रबारे सिंगदरबार मा पदभार ग्रहंड गरे पदभार संगे उनले शुक्रबार ने प्रदान मंत्री राष्टपती राज्य मंत्री नियुक्त गरे काशन। प्रदान मंत्री ओली ले वाईशाक 27 समसद गठबंधन ले बहुमत पुर्याउन न सके पसी राथी दस बजे राष्टपती राष्टापती राष्टमा थे को हैशियत ले ओली लाई सम्मिदान को धारा चियतर तीन अनोचार प्रदानमंत्री नियुकत गरेकी हुन। फेरी समसद बाट विश्वास को मत लिनुपरने सम्मेदानिक ब्यवफता चौँ प्रदानमंत्री को राजी नामा मायको दल्ले बहुमत को सरकार बनावन नसके पसी पुन प्रदानमंत्री बने का ओली ले विश्वास को मत लिन शकलान यसको जबाब बने ओली ले अपचालन सत्ता समी करणले निर्धारन गरने छो सगर माथा टेलिविजन का लागी पुष्कर खती ओडा काफ मांडो